लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें तक क्युम्ही सिर्ण जेगेस्ट अश्चयूक। चले पीके नगार जे घबरावत ले अब साजे नगर खोड़ अब साजे नगर खोड़ कर सकत कर सकत कर सक एक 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 की सत्ता रख्यार झाले ठाउने टुमात ले जासान रख्यार खोड़ खोड़ चलिए पीके नज़ार चलिए पीके नज़ार चलिए पीके नज़ार चलिए पीके नज़ार सज़ के सज़ के सज़ के मैं के एव जी घमरावत है अब साचे नगर को जाना है अब साचे नगर को जाना है ये धूटा नगर के है माँ ये धूटा नगर के है माँ आप अवाली तकीन आप ऴ… तकीन आप! ये हुआ अभावबी आप भावबी अभावबी प्रिदो, डॉप्टर का बुलाना अला, आपपी, आपपी ये अभी आया है Hmm, why don't you go and cover this? Not again. जब भी फसाद होता है, मुझे ही क्यों बेजा जाता है? देख लेना, वही दो गुंदा गुप में जड़फोगी, और क्या? Waste of time. Be a good girl. बता करो, इसमे लेक्षन का अंगल है या नही? It's not fair. Come on, sweetheart. Haven't I promised you a trip to Sun City? Hmm, to cover the Miss World contest? Don't crib. It's a photo. Good, you're here. See what we have done. See what we have done. See yourself. Excuse me, excuse me, madam. Aap, कौन से पेपर से? New Delhi Tribune. कौन मरा? मेरी नहीं भई, मेरी नहीं. रहन दे तू. वह, इसी महले की एक बुढ़ी और थी. क्या के लोग गड़ गए कि उसका जनाजा पुराने शहर से निकाल करके लेके जाएंगे. पूछेंगी कि वो पत्थर कहां से आया, किसने मारा, यह सारी बात तो इनक्वारी के बाद ही पता चल सकती है. मशूर हस्ती थी, इतनी सारी गाड़ियां. मशूर. हाँ, सिंगर थी, नाचने कहने वाली. और यह जो गाड़ियां देख रही हैं, वो सब नेता लोगों की हैं, जो इलेक्शन के वक्त अपना उल्लू सीधा करने के लिए जमा होते हैं. अरे ज़र देख रहा है, मा, क्या हो रहा है, देख ज़रा. शुक्री. हाँ, जी हाँ. सुनिये, मैं बताता हूँ, उन सांप्रदाइक टाकतों ने, जो इस मुल्क को बरबात करने पर तुली हैं, उन्होंने वो पत्थर मारा था, जिसकी वज़े से शहर के अजीम हस्ती, सरदारी बेगम अब हमारे बीच नहीं रही. हमारी पार्टी वाइदा करती है, कि जिसने भी उनका कतल किया है, उसे जरूर उसके जुर्म की सजा मिलेगी. शुक्री. देखते हैं. सुनिये, देवी जी. सरदारी बेगम भारती सभिता की एक सच्छी प्रतीक थी. वो सब बिता जिसे धोंगी सेक्लोरिस्ट और घोर कटर पंथी नकारना चाहते हैं. परन्त उनकी आवाज हमेशा जीवित रहेगी. हमेशा जीवित रहेगी. बस आपसे हमें यही कहना था. शुक्रीया. चले. चलो. देखा आपने, देखा आपने. महतरमा. सरदारी बेगम. अल्ला इनकी रूह को मखफरत दे आमीन. एक नहायत खुदा परस्त और नेग खातून थी. इस महले का बच्चा बच्चा उन्हें जानता था. मगर वो लोग, वो लोग जो हमारे कौम की भलाई नहीं चाहते हैं. जो हमारे दुश्मन हैं, उन्होंने जान बूच कर सरदारी बेगम को अपना निशाना बनाया, ताकि इससे चारो तरफ देशत का माहौल बन सके. अगर सरदारी बेगम जैसी हस्ती का कतल हो सकता है, तो महतरमा हम में से कौन महफूज है यहां? अब तो अल्ला ही निगेबान है, आप अंदर जा रहे थे, आई, माफिजे, आई, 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 वो देखे, मौलवी साब अब कहां तक इंतजार करेंगे, असर की नमाज का वक्त भी निकला जा रहा है, आना होता तो अब तक आ चुके होते हैं, आगरे से गाड़ियां हमेशा देर से आती है, आखिर भाई है, एक आत घंटा इंतजार कर लेते हैं, लीजे, वो तरशीफ लियाए, मामुचान, वो हमको छोड़कर चली गए, मॉल्वी साफ, आप तो जब बार्मियां भी आ गए हैं, जी, ताबूत उठाकर इस पर रख दीजी, ऑप बाराओ。 बिसमिल्Green Yaa कि ए सती हैं, एप पिश्वहाइचान कि जीए। अाइना मुंम्मद रसूलाई आजबो जुआन्ना मुहम्मद र्रसूलिल्ला। अब्बा। पहजीब। अरे वो तुम्हारी मकान मालकिन ने मुझे शायद दीने पर खड़ा देकर पहचान लिया और अपनी चावी से दरवादा खूलतीया। अब अब भूपी के बार में पहले क्यों नहीं बताया। मैं नहीं चाहता था कि तुम्हारा उनसे कोई भी वास्ता रहे। तुम्हारी अम्मा भी यही चाहती थी। लेकिन क्यूं। वो हमारा घर चोड़ कर भाग गई थी। अपने खांदान का मुंकाला करने। भाग गई थी। अपने आशिक के साथ। तुम्हारे घर है। नहीं। तहजीब। मामला जरा पेचीदा था। अब उस वक्त मैं तो वही करता था जो आपा कहती थी। सही गलत का फैसला कर सकूं। इतनी समझ कहां थी। लेकिन वो रात जब वो खर छोड़ कर गई थी। मुझे अच्छी तरह याद है। रुको! ये तुम्हारे घर आने का वक्त है। कहां गे थी चुड़यल। सरसर बता वरना तुम दोनों की टांगे तोर दूगा। इतन खला महफिल में ले गई थी अपने साथ। पे शरम, पे हया। मैंने क्या तुझे इसलिए गाना सिख्रे की इजाज़त दी थी कि तु एक बाई-जी बन जा। और तु? तु दूंग बनकर साथ में क्यों गया था। तुने रोका क्यों नहीं आपा को। और हमखोर। मानमार का तरी गद बना दूगा। जब देखो पनी मनमानी करते रहते हो। कोई बात समझ में नहीं आती तुम लोगों के। अब तु मुझे जवर इसी साथ ले गए थी। मैंने बहुत मना किया, मगर नहीं मानी। पूछ लो आपा से। क्यों? तुने जित की, इसलिए मैंने तुझे गाना सिखने एक दन के यहां भेजा। और तुने वादा किया था कि तुम महफिलों में मिरासनों की तरह नहीं गाएगी। किया था कि नहीं। आइंदा मैं तेरी किसी भी बात पर भरोसा करने वाला नहीं। प्रामकौर मिरासन बनेगी। खबदार जो आइंदा घर के बाहर कदम भी रखा तुने। गाना बजाना सब बन, कॉलिज जाना भी बन। पिछले साल तेरी चाची जब रिष्टा लेकर आएंदी तभी तेरे हाथ पी लेकर देता तो अच्छा होता। अब यहां बुझ जैसी खड़ी जो है, दपाऊ जा। और सुन तू, आइंदा अगर तुने उसकी मदद की, तो तेरी खाल उधर दूगा। लुच्चा गई जा। हुच्चा गई जिए जो रखिकार मडिडा की मलिकी है निए जाओ जाओ तो काते हों जिए जाओ देकिर गॉतार के अजवादे का ऑप लुच्ट नग्लादे साओ जो जाओ तो जिना दुनमे तराद करते हां जपार, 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 जपार भीया, जपार, मुझे पता है तुम वहा हो, जपार भीया, मेरी मदद करो, जपार, जपार भीया, जपार, जबारभीया, दरवाजा खोल दो, जपार, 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 जबार भहिया, तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी नहीं नहीं, अबबा मारेंगे, तुम्हें भी और मुझे भी जबार भहिया, दर्वाजा खोल दो, एक बार नहीं आपा, मत खोलो, मैं फाथ ही लेगा कर अपनी जान दे दूगी और सब को तुम्हें तर आएगा और मेरी रूप भूद्पन के सिंदिगी पड़ तुम्हारा पीछा करेगी हम का जा रहें आपा? चलो, आना इतन खाला, इतन खाला इतन खाला मुझे अपने पास रख लो अब मेरा गाना बंद कर आ रहे है मैं मर जाओंगी मैं सच मुछ मर जाओंगी मैं आपकी गर का सारा काम करने के लिए तैयार हूँ कपड़े दोना बरतन माजना मैं सब करूंगी इतन खाला मुझे अपने पास रख लो बेटी, मैं कहा मना करती? मैं मैं मजबूर हूँ जा बेटा नहीं इतन खाला चलो आपा उधर कहा जा रियो आपा? हमारा घर तो इधर है मैं मां कभी नहीं जाओंगी क्यों? मेरे साथ शामली चलेगा शामली? पर मां क्यों? तु सवाल करता रहेगा यह चलेगा भी मेरे साथ? नहीं आपा, चलो घर चल दे तुझे नहीं जाना तो मत जा मैं अकेली चली जाओंगी नहीं आपा, आपा बाद मैं पता लगा कि वो हेमराज नाम के एक जमीदार की रखैल बनके रहने लगी अब ऐसी औरत को मैं खुले आम अपनी बहन कहता फिरू? उसमें और एक मामूली तवाइफ में फर्क ही क्या था? अबा लेकिन मैंने तो सुना था कि इस सदी के बहतरीन थुम्रे गानी वालियों में उनका शुमार था? लाँ होगा मुझे क्या? मैं तो सिर्फ इतना जानता हूँ कि उन्हें अपने खांदान की इजजत और नाम का जरा भी ख्याल नहीं था खुदा मुझे माफ करेगा मरे हुए की बुराई करना गुना है लेकिन अबबा आपकी एक ही तो बहन थी आपको उनसे प्यार नहीं था? था जो नहीं था बिल्कुल था बलकि मैं तो खुद बरसों बाद जब उनकी माली हालत अच्छी नहीं थी तो रुपए लेकर उनके पास उनकी मदद करने गया था लेकिन उनोंने क्या किया रुपए उठा कर मेरे मुउ परदे मारे किस बूते पर वो इतना इत्राती थी, खोदा यह बहतर जानता है अ बहुर्य, डॉक्टर ने मना किया है अरे यह डॉक्टर क्या जाने शकर नहीं, नमक नहीं मैं क्या गाजर मुली पर बसर करो, मैं घोडा नहीं हूँ आप आप परहेश करने से आप ही का फायदा होगा अच्छा, तुम्हें मेरी फिकर कब से होने लगी, तुम सबसे लंबे उमर होगी मेरी, देख लेना भया, तहजीब को फिर नहीं लाए, कौन सी क्लास में है, बस कॉलेश का एक साल और बागी रह गया है, माशाला आप आप, काश आपने सकीना को कॉन्मेंट में न सही, कम से कम किसी धंके स्कूल में भेज दिया होता क्यों, इसे तो गाना है, पढ़ाई में क्या रखा है अब गाना क्या इतना जरूरी है मौसी की एक फन है मिया, खुदा ने अच्छा गला दिया है तो उसका सही इस्तेमाल भी होना चाहिए अब तुम ये कहोगे, शरीफ घर की लड़कियां गाती नहीं अब आपसे कौन बहस करें खेर, मैं आपके लिए कुछ लाया हूँ ये रख लीजी ये क्या है आपके लिए है, आपको पैसों की जरूरत होगी यही सोच के लिए आया किसने कहा हजारों में नहीं कमारे तो भीक मांगने की भी नौबत नहीं आई अभी तक मुझे अची तरह से याद है आपा, कर्स था क्या कर्स कर्स की रट लगाय हुए हो भाई बहन में कैसा लेन दिन जो कुछ मेरा है वो क्या तुम्हारा नहीं है आपा, ये पैसा आपका है बस हराम की कमाई है, इसलिए लोटा रहे हो मैंने ऐसा कहा क्या? कहा नहीं, लेकिन मतलब तो यही था न मैंने गाना गाकर पैसा कमाया है बदन बेचकर नहीं, रख लो इने नहीं चाहिए तुम्हारी खरात आपा, मैं आपके दीवे पैसे आपको लटा रहा हूँ तो इसमें तैस में आने की कौन सी बात है? रख लो, नहीं तो कूड़े में फैक दो मुझे नहीं है इनकी दरकार, सुन लिया? क्यों फिजूल में अपना बीपी चड़ा रही है आप चाचा, ले जाए इन रुपयों को और फूग डाले एक एक मनहूस नोट मैं जा रहा हूँगा, मुझे आपकी बकपास और नहीं सुनने है हाँ, जाओ यहां से, और पर कभी आने की जरूरत भी नहीं सुनने हाँ अब मैं इस घर में कभी नहीं आउँगा पैसों का क्या हुआ? खुपी ने सजमु चला डाली? हाँ, वो कहां जलाने वाली थी? मेरे जाने के बाद अलमारी में बंद कर दी होंगे हाँ, वो ऐसी थी मिनिट मिनिट में अपनी बात बदलती थी वो क्या चाहती थी, उन्हें खुद नहीं मालूम था काफी रंगीन हफ़ती थी काश मैं उनसे मिल पाती देखो तहजीब, मेरी किसमत में जो भी लिखा है, मैं उससे खुश हूँ लेकिन आपा, उन्हें आस्मान के सितारे चाहिए थी और मिला क्या, खाक कुछ तो मिला, नाम, शोहरत मारीन तो गुमनाम उन्हों ने अपनी मर्जी के मताबिक अपनी जिंदगी बिताई हाँ ठीक है, लेकिन समाज में अपनी लाज रखना भी मानी रखता है खांदान की इज़त भी कोई चीज होती है मुझे लगता है, वो एक आज़ाद ख्याल की और थी और हमारी समाज में, ऐसी औरतों यह कोई इज़त नहीं और मुझे लगता है आपा के कोई उसूल नहीं थे उन्हें रिवायत की कोई कद्र नहीं थी जिन उसूलों और रिवायतों के मुताबिक मैंने तुम्हें पाला है औरतों को फर्माबरदार बेटी, एक आदर्श बीवी और कुर्बान हो जाने वाली मा बनना चाहिए है ना हलो तैजी अबा ये, ये मिस्टर डिक्रूज है हमारे अखबार के एडिटर, मेरे फादर तैजीब तुम्हारा दिक्र कर चुकी है आपसे मिलकी बड़े खुशी हुई बाइदों तैजीब, पता चला वो औरत कैसे मरी पत्थर हिंदू था, ये मुसल्मान, ये फिर एक पूरी तरह सेकुलर पत्थर वो हमारी रिष्टेडार थी, अबा के बहन oh, I'm sorry I really didn't know that well, well, I don't want to intrude तैजीब, मैं चलता हूँ कल, कल मिलेंगे, आफसे good-bye Mr. Abbasi आपसे फिर जरू मुलाकात होगी तो यह है वो शक्त जिसकी वज़े से तुम समाज की तमाम रिवायतों को ठुकरा देना चाहती हो क्यों, आपका अच्छे नहीं लगे अच्छे या बुरे लगने का सवाल ही कहा हुटता है मुझे देखते ही तो हज़रत भाग खड़े हुए तो मैं लगता है तहजीब कि यह आदमी तुम्हारी वज़े से अपने बीवी बच्चों को छोड़ देगा हाँ, मुझे से शादी करने वाले हैं अगर मेरी राय तुम्हारे लिए कोई मतलब नहीं रखती तो मेरे लिए यही बहतर होगा कि तुम्हारे मामलों में दखली ना दू और अब मेरे ख्याल से मेरा यहां रुकना भी बेमतलब है मुझे स्टेशन जाना एक टैक्सी मंगवा दो इस वक्त आगरे की कोई गाड़ी नहीं है स्टेशन पर एक रेटाइरिंग रूम होता है जहां रात काटी जा सकती है अब अब कर दो कर दो कर दो सर्दारी बिगम की जीवन और संगीत पर एक लंबा अटिकल लिखू पहजीव पहजीव जीव इस नो लॉग नूगर नूज वारिंच यूज अडिस्टाइब हाँ कम्यूनल आंगल पर कुछ खोश निकालो तो जबर्दस्ता आइटम बन सकता है तो ब्लाडी बॉरिंग मुझे तो इसलिए इंट्रेस्ट है कि हमारे जैसे दक्यान उसी माहोल की औरत कैसे ठुम्री सिंगर बनी जिसकी वज़ा से उन्हें अपनी फैमिली से भिकटना पड़ा पहजीब हमारे रीडेस को तुम्हारी फैमिली हिस्ट्री में कोई दिल्चस्पी नहीं तुम तो ऐसे फड़क में जैसे कोई डीप डार्क सीक्रेट सामने आ गया हूँ तुम्हें इंट्रेस्ट नहीं है तो ना सही मैं कहीं और चपवा लूँगी एक तुम्हारा ही पेपर नहीं है अरे तुम तो बिगड़ गई है अचा अचा सुनो संडे एडिशन के लिए तुम्हें एक छोटा सा पीस लिग देना ओके हम शाप देंगे है अपी मैं भी आ रहा हूँ जैनेट और बच्चे बैंगलोर जा रहा है मैं नहीं जा सकती मुझे सर्दारी वाली कहानी पर और काम करना है पैजीब इस स्टोरी मोई इंपॉर्टन थैन आ बिंग टोगेद स्टॉप मेकिंग इन इशू ओफट तुम्हारी कन्विनियन्स को देखकर आज तक मैं हमेशा तुम्हारे साथ टूर्स पर गई इस पार मेरे लिए कन्विनियन्स नहीं है पानी क्यों बढ़ दिया और तुम क्या कर रहे हो बैठे रहना बज कुछ काम मां मत करना आप मुझे नहीं जानते मैं तहसीव हूँ जबार मामो की बेटी लेजा बता है लाइए मैं आपका हाथ बटाती हूं ओफो लखने आतमकर धोड़ी आख बहुत जादा हो रही है हम दोनों पहले नहीं मिले इस बात का मुझे बहुत दुख है लेकिन अब एक दूसरे को करीब से जान सकते हैं है ना आपका क्या ख्याल है गुपी जान की याद को जिन्दा रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए मैं सोच रही थी उनकी शख्सियत और मौसिकी पर कुछ लिखू आपको मुझे बहुत कुछ पता सकती है देखिए आप तो आप मेरी मदद नहीं कुछ कर सकता हूँ जी हाँ मैं उन सब लोगों का इंटर्व्यू लेना चाहती हूँ जो सर्दारी बेगम का करीब से जानते थे इनी सजेशिंस बंद आपके सामने खड़ा है आप जब कैं हाजिरूं पर पहले आप हमारे सारंगी नवास फटा कान साब से बात कर लीजिए चेचा चेचेचान हाँ बेटा आप जनलिस्ट हैं सर्दारी बेगम के बारे में आप जो कुछ भी जानते हैं इन्हें समझा दीजिए अभी फॉरण दो मिनट में पागर नहीं ऐसे कोई जल्दी नहीं है खासाब आप आराम से बताईए बेठो हाँ बीबी बताओ कहां से शुरू करूं आप उन्हें कब से जानते थे बहुत साल भी के जब पहली बार देखा तो बच्ची ही थी तब मैं इद्दन बाई का मुलाजिम था साबरियाद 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 देख जरा इस और साबरियाद देख जरा इस और साबरियाद साबरियाद देख जरा इस और साबरियाद देख जरा इस और यूना आख चुरा यूना आख चुरा चित चौर संवरिया देख जरा इस और संवरिया देख जरा इस और मैं हूं सजना संवरिया देख जरा इस और संवरिया देख जरा इस और हूं सजना पिंजरे में गाती मैंना तू बन का है मौर तू बन का है मौर संवरिया देख जरा आख जरा इस और आख जरा आख जरा इस और देख जरा इस और तू ने बांधा तू ने बांधा बांधा तू ने बांधा कैसे धागे से मुझको तू ने बांधा कैसे धागे से मुझको डोटे ना ये दौर डोटे ना ये दौर एह कौन हो तुम लड़की ऐसे मूठाय काय कुसाई मैं गाना सीखना चाहती हूँ अच्छा नाम क्या है? सरदारी वालित का नाम? महमूद अबासी वो वकील साहब जो सड़क पार रहते हैं? जी उन्हें इस बात का इल्म है कि तू मुझसे सीखना चाहती हो? जी नहीं, बिलकुल इल्म नहीं है उन्हें गाना पसंद नहीं इसकी बिजादत आपको ही लेनी पड़ेगी मुझे? वो तो बाद में देख लेंगे अगर अभी कुछ याद है तो सुनाओ जी मुझे मीर अनीस का कलाम याद है वही सुनादो हुसेन जब के चले वाद दो पहर रन को कोई न था के जो था में रकाब तासन को सकीना रोटी थी था में कबा के दामन को हुसेन चुपके खड़े थे जुकाए गरदन को शाबाश बेटी खुदा तुमें लंबी उम्र दे बड़ी दबंग बच्ची है और कितना दर्द है इसकी आवाज में वा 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 जीती रो बेटी सलामत रहो उनकी आवाज में वाकई एक कशिश थी क्या कहें उसके बारे में बस यही समझ लो बीबी कि खुदा की देन थी जब गाती थी तो मैं फिर लूट लिया करती थी बीजी है परके आओ बोल मैं है के रंग जलके आओ आए चमन में फिर से निखार आओ जो तुम तो आए बहार रुत लहके रुत बैके कली खिले चमन जो मेरा हमें पिछी है परके आओ बोल मैं है के रंग जलके आओ क्या वाव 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 बात आओ शुक्त विया वाह इतन भाई वाह खूब तयार किया है तुमने सरदारी को वाह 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 आगे चलकर ये तुम्हारी परंपरा की सही नुमाइद्गी करेगी वाह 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 सरदारी इधर आईए जाओ आईए आईए तुम्हें जो भगवान ने देन दी है उसकी तरफ कभी लापरवा ही नहीं बरतना हूं ये लो हमारी तरफ से इनाम आदाब करो बेटी खाला ये हम्राज साहब तो संगीत के बहुत बड़े रसिक दिखते हैं हे म्राज साहब सिर्फ संगीत के ही नहीं बेटी हर खुबसूरत शेह के कदरदान है ऐसे मर्दों से बच कर रहना बेटी तुम्हारी तारीफ के आड में कहीं वो तुम्हे ही न लोटने तुम्हें हमेशा सोचना होगा के अपनी जिंदगी का एक ही मकसद है बेटा संगीत उसके सामने बाकित साहब बहुत हल्का पड़ता है चचा चचा ये अंगुठी तुम रख लो अरे नहीं नहीं बेटा ये तो राजा साहब ने आपको दी थी चचा मैं इसका क्या करूंगी रख लोना चचा खुश रहो बेटा उस घर में वो उनकी आखरी रात थी बीबी उसके बाद वो वहां कभी नहीं गई हां मेरे अबबा ने मुझे इसके बारे में बताया था हां हां यकीनन बताया होगा बीबी शायद तुम्हें मालूम नहो तुमारे खाननान वालों ने उन्हें आख कर दिया था लेकिन इस बात को लेकर सरदारी में कभी करवाहत नहीं आई बड़ा ख्याल लगती थी सबका खासतोर से तुम्हारे अबबा जबार मियां का मगर अबबा ने भी तो उनकी मदद की थी जब उनकी माली हालत बिगडने लगी अरे बीबी तो उन्होंने कौन से कम किया दोनों हाथों से देती थी इतना बड़ा दिल था उनका घिर घिर आई बदरिया कारी घर घर लाए लाल नहर मतवारी घिर घिर आई बदरिया कारी घर घर आई बदरिया कारी घर घर लाए लाए लहर मतवारी घिर घिर आई बदरिया कारी मामुचान आ गए तस्लीम मामुचान अरे सकीना कैसी हो तुम अरे चबबार आज इद का चांद कैसे दिखाई दिया बस वैसे ही आपा पड़ास में आया था काम से तो सोचा तुम्हारी बीवी को पता चलेगा न तो जुलाब का डोज लेना पड़ेगा मामुचान पैचिये ना लाइए से मैं रख देती सकीना मैं अपने भाई की खातिर तवाजा खुद संभाल लूगी तुम जाओ जर अपना हुलिया की करके आओ बाल है के भिड़का छता एक मिनिट सकीना यह देखो तुम्हारे लिए शुक्रिये मामुझान ठीक से बाल बनाना और मुझ भी धो लेना जब बार भैया बैटो तो जी और सुनाओ क्या-क्या खबरे हैं रहजीब कितनी बड़ी हो गई उसे भी साथ ले आते हम भी देख लें एक बार तहजीब की स्कूल की तालीम तो पूरी हो गई आपा और यहीं दिल्ली के अच्छे गल्स कॉलेज में एडमीशन मिला है उसे अंग्रेजी अदब में भी ये करेगी माशालला अपनी सकीना तो निरी गधी है पड़ाई लिखाई का जरा भी शौक नहीं लेकिन आपा आपके इतने सारे कॉंटेक्ट्स हैं आप चाहती तो उसे भी अच्छे कॉन्मेंट स्कूल में दाखिला मिल सकता था ना उसके लिए मदरसा ही ठीक था हाँ तो इस बार किस गरत से आना हुआ पर्मिट, सिपारिश, पैसे या कुछ और वो बात यह है आपा के इन दिनों नकली जेवरात का सीजन तो है नहीं दिवाली आने तक ही बाधार गर्म होगा उधर तहजीब की पढ़ाई का खर्चा बहुत जारा है और शुक्र है खुदा का कि इस घर में किसी चीज की कमी नहीं और सब इस गले की देन है जो सूपर वाले ने मुझे बक्षा है सकीना जी आपा भी जरा मेरा बटवा तर लाना बेटा कौन सा? लालवाला कार्चो भी बटवा जी एक बात कहूं जबबर तुम आदत से बड़े आलसी हो देखे आप आप जानती है मैं सिर्फ विजद की कमाई करता हूं वरना मेरे पास भी है जबबर तो मेरी कमाई नाजायज है क्या? तुमारे बीवी तो यही कहती होगी ना कि सर्दारी आवाज बेचती है बोलो कितने चाहिए? दस हजार दस हजार बहुत होंगे बस मैं तो सीना चीर कर दिल निकाल कर देने के लिए तैयार हूं पंग कर तो देखो ये लो बीस हजार बीच हजार तो अच्छा आपा आप इसे करदा समझिए मैं जल्दी से जल्दी आपकी रगम वापस लोटा दूगा करदा किस वास्ते ये मेरी भती जी की तालीम के लिए मेरी तरफ से तौफा है अच्छा आपा चलता हो खुद आपस चाई पी करते जाओ जब बार नहीं कुछ जरूरी काम है मैं फिर कभी आऊँगा खुद आपकेना खुद आपस बेटे बड़ी नेक और फयाज दिल खातून थी मैं तो बेसाहरा और यतीम हो गया बस एक यह अंगोथी निशानी रहे गई है उनकी आपके असाधारी आप आपके किताब लिखेंगी अभी कुछ भी कहना मुश्किल है अगर मचीरियल मिल गया तो किताब भी बन सकती है पता मेरे पहली बार आपासे कैसे भीट हुई थी उन दिनों बहुत कम मैफिलों में गाया करती थी तक्रीबर रिटार हो चुकी थी मैं तुनके संगीत पूरी तरह से फिदा था हाला कि कभी आमने सामने मुलाकात नहीं हुई थी आखिर मैंने मिलने का भाना धूनी लिया कि अज़िए कि अज़िए खुदाहाफिस जबर खुदाहाफिस आप फिर कब आओगे जल्दी आना अच्छा जी हम मुरीदों को आपके कदों में बैठने की जासत है अरे उठो उठो ये क्या भे हुद्गी है ये मुनीर है और मैं अमूद हुब करें तो हम जान छेड़कने को भी तयार है मुझे अपने सब चाहने वाले अजीज है खुदा तुमें सरामत रखे आप दोने यहां क्यों आए है हम अपनी दानरस सभा के वाशिक समेलन में आपकी शर्कत चाहते है मैंने समेलनों में गाना बंद कर दिया है आप लोगों को संगीत की जरा भी कदर नहीं पिछली बार गई थे एक समेलन में तो लोग बीच बीच में आ रहे थे जा रहे थे आपस में बत्या रहे थे यहां तक की मेरे सामने बैठकर आलू के चिप्स चभा रहे थे समेलन नहीं था कंबख्त गाउं का मेला था मेला नहीं हमारे ऐसा नहीं होगा मैं बादा करता हूँ कि समाई नदब से पेश आएंगे किसे बत्तमीजी कि तो फॉरां काल पकड़कर निकाल दे जाएगा जब तक आप हाने करेंगे हम यह आसे हिलने वाले नहीं है बेहयाई की भी हद होती है एक बार कहे दिया नहीं गाउंगी काफी है सकीना जनाइन हजराद को बाहर का रास्ता दिखाना नहीं आप ऐसा नहीं कर सकती है देखे न हमारे पास आपके सब रिकॉर्ड है यह देखे सरसुती मा के खसम मुझ जैसा शादाई आपको शायद ही मिलेगा बेगम साब आपको तो आना ही पड़ेगा हमने तो पोस्टर भी छपवा दिये है मान जाइए हमारे इज़त का सवाल है अच्छा ठेहरो अगर तुम चाहो तो मेरी बेटी सकीना तुम्हारी सभा में गा सकती है जी मगर इन्होंने इससे पहले तो कभी गाया नहीं नहीं मेरा मतलब अरे भाई शुरुआत कहीं से तो करेगी जानते हो जब मैं इसकी उमर की थी तो मेरी आवाज में इतनी तैयारी नहीं थी तुम्हारी सभा की शोभा बढ़ेगी यकीन मानो इससे अच्छा मौका तुम्हें नहीं मिलेगा क्या मुनी क्या क्याता है ठीक है स्विकार कर ले लिगम साहिबा आपका हुकम सरांखो पर आप सिर्फ इतना बता दीजिए हम कितना पेश करें पंद्रा हजार हमारे पास तो कुल साथ हजार पांसा रुप है नहीं नहीं दस हजार दस हजार तो मैनेज कर लेंगे हाट में सबजी खरीदने निकले हो मोलतोल की मुझे आदत नहीं एक बार कह दिया हम पंद्रा हजार लेंगे ने ने ठीक है मन्सूर है मन्सूर है और आपको हमारे लिए गाड़ी भी भेजनी होगी काली काली कोईल कोके डाली डाली भवरा गूझे सन सन आय भीग हवाएं खन खन काले बदरा गूझे घिर घिर आय बदरिया खारी घिर घिर आय बदरिया खारी चम चम बाजे बरखा पायर जम चम बाजे बरखा पायर किन गिन देरा निहार नहीं दो एक बार गिर आय बदरिया खारि घिर घिर खारी खारी घिर खारी आई बहरी आगारी आप लोगों को ना तो मौसेकी की कद्र है और ना शौूर ये कैसी संगीत सभा है जहां एक नई होनहार कलाकार को जलील किया जाता है बहुत अफसोस की बात है आप लोग इस काबिल ही नहीं है कि हम आपके सामने गाएं उस दिन के बाद सरदारे बेगम के नजर में मुझसे बुरा कोई नहीं था महीनों महीनों तक उन्होंने मुझे मिलने भी नहीं दिया इतनी खफा थी हेम्राज हेम्राज नहीं मैंने नाम नहीं सुना अरे बीवी उन्हें तो मैं जानता हूं आप मुझे उनके पास ले जा सकते हैं कई बरस हो गए उनसे मुलाकात हुए कुड़ा मालूम आप मुझे पैचान भी सकेंगे या नहीं आओ बीवी क्यों भए राजा साब गार प्रक्ते हैं क्यां figuring में अर्जा मां है आज आज माप कीजिगा राजा साब गर पितशीफ रखते हैं क्या अनका तैसरा होस हुगया क 앞으로 गभरी आज बिसे मिद्क आशिए वान गातल अबिसे जी हुए सदारी बेगम की बतीजी है आदाब उनके बारे में एक मजमून तयार करे ही हूँ शायद आप मेरी मदद कर सकती है आईए बैठिये शुक्रिया क्या लेंगे आप शुक्रिया नहीं आप जहमत न करें शुक्रिया क्यों पुराने दुखों को दोहराना चाहती हूँ वो घाव तो कपके भर गये है सरदारी बेगम का इंतकाल हो गया अच्छा हमें नहीं था मालूम कब हो आईए पिछले हफ़ते ओ भगवान उसके आत्मा को शान्ती दे तुम सोचती होगे कि हमें उससे नफरत थी नहीं ऐसा नहीं था बलकि हमें तो दया आती थी उसकी दशापर बेचारी उस राज जब वो भाग कर यहां आई थी उसके उमर तुम्हारे जितनी रही होगी इतनी रात करें यह लड़की यहां क्या करें राजा साब आपको मेरी मदद करनी पड़ेगी अब आ मेरा गाना बंद करवाने पे तुले है मैं सिदा कर से भाग कर आपके पास आई हूँ आप मेरे लिग कुछ करिये तुम इदन भाई के पास क्यों ने चली गई मैं वही गई थी मगर उन्होंने मूँ पेर लिया अगर मेरा गाना बंद हो गया तो मैं जहर खालूँगी देखो मुझसे जोगो पाएगा मैं जरूर करोगा तुम कहो तो मैं तुम्हारे वालिज से बात करूँ नहीं नहीं वो तो मेरे शादी कर देना चाहते हैं खुदा की वास्ते मेरे लिए कुछ करिये मैं आप क्या रहकर गाना सीख सकूंगी मुझे अपने पास रख लीजिए तुम यहां इस घर में रहना चाहती हो तो फिर मैं क्या करूँ मरा आदर साब की सिवा किसी और को नहीं जानती कुछ दिनों के लिए यहां रख लें तो क्या हर्ज है हमारे पीछे के कमरे तो सब खाली पड़े है एक कमरा इसके लिए तेयार करवा दो यह लड़की यहां नहीं ठहरेगी मैं अच्छी तरह जानती हूँ इसका क्या परिणाम होने वाला है इससे तुरंत यहां से भेज दो वरना मैं धक्के मार कर निकलवा दूँगी तरवावन्द उन्होंने उस पे तरस खाके उसे शरण तो दिया मगर उसने उनका पीछा नहीं छोड़ा अब हमारे पती ठेरे रंगीन मिजाज दुनियादार आदमी ये बात किसे से छिपी नहीं थी बीसे औरते उन्हें घेरे रहती थी जिन में से एक सरदारी भी थी मगर नजाने कि उसे ये भरम था कि उसे ब्याता पत्नी बहेंगे अब ज़र सोचो उसके पास हाई ही क्या जिससे वो आकरशित होते एक मामूली खांदान की साधारन सी लड़की खैर जब उसने बहुत जित की तो हमारे इस साहब ने घर में उसकी महफिल रखी गर ना ही हमरे शाम गर ना ही हमरे शाम घर ना ही हम ते शाम वो जाके परदेश बिराज जाके वो जाके वो जाके परदेश बिराज जे सुना हमरा धाँ सुना हमरा धाँ घर ना ही हमरे शाम घर ना ही हमरे शाम थंडी थंडी उरवाई है थंडी थंडी उरवाई है बग्यन में मस्ती चाई है बग्यन में मस्ती चाई है पापी पापी हाँ हमरा बैरी लेत पिया का नाम लेत पिया का नाम करनाद हमरे शाम करनाद हमरे शाम सावन आये जियरातर से सावन आये जियरातर से सावन आये जियरातर से सावन आये जियरातर से तन सुलगे जो मेहा बरसे शाम जो आके अंग लगाने मन पाए आराम मन पाए आराम घर ना ही हमरे शाम घर ना ही हमरे शाम घर ना ही हमरे शाम उस महफिल के कुछी सब्ता बात सरदारी सादिक मुस्वी के साथ दिल्ली चली गई हर साथ हमारे गहने भी ले उड़ी इन्हें तो विश्वास नहीं हो रहा था कि सर्दारी उनके साथ ऐसे दगा करेगी जहां तक हम जाने उसके बाद वो आगरा कभी फिर वापस नहीं आई कहते उस आदमी सादिक साथ उसकी शादी हो गए थी बहुत-बहुत शुक्रिया आपके बयान से मुझे काफी मदद मिलने वाली है बही अब हमें क्या मालूम था कि आगे चलकर चोटी की गाने वालियों में उसकी पहचान होगी कलियोग है तभी तो हम जैसुन से जादा नाचने काने वालों की चर्चे हैं आजकर बेटी तुम सरदारी की रिष्टेदार हो किसी से कहकर क्या हमारे गहने नहीं फिरवा सकती बड़ा उपकार होगा तुम्हारा कोशिश ज़रूर करूंगी अच्छा आदाब क्या फूपी जान सच मुझ कहने लेकर भाब गई थी नहीं बिल्कुल नहीं जहां तक मुझे इल्म है राजा साब ने वो गएने सरदारी को बतोर नसरा ना पेश किये थे यानि हेमराज उनका ख्याल रखते थे बिल्कुल रखते थे बिल्कुल रखते थे वरना मेरे हाथ में रुपए रखकर ये क्यूं कहते कि सरदारी के लिए मकान डूंडो उसकी ठुम्री और दादरा की तालीम रुखनी नहीं चाहिए मैं उस वक्त सरदारी को जानता हूँ बीबी क्या उन्हें हेमराज से इश्ग था? अब ये मैं कैसे कह सकता हूँ कि उन्हें राजा साथ से इश्ग था या राजा साब कोन से? ये तो दिल की बाते हैं दिल वाले ही जानें बीबी हाँ इतना जुरूर कहना चाहूंगा के सरदारी के अर्मान वो पूरे नहीं कर भाए राजा साब को दरस लेक हद तक मौसिकी से दिल्चस्पी थी वरना बीबी वो गाने से ज़्यादा गाने वालियों को पसंद करते थे अच्छा बाब बनी सरदारी और मैं बनूगी हे म्राज बलो क्या चाहिए तुम्हें आप में ऐसा क्या रखा है जो आपने मेरा मन मोह लिया वैसे तो आप से ज्यादा हसीन और जवान लड़के मेरा हाथ थामने को तयार है लेकिन क्या करूँ मेरे आंका? मैने अपना दिल जो आपको दे दिया मैं का ऐसा कहती हूँ? आपको अपना दिल दे दिया नाराज होगी बेगम? मुझे बेगम मत दिए, मैं सरदारी हूँ आप मुझे संगी सभा में जाने से क्यों रोकते हैं? क्या मैं अच्छा नहीं गाती? बस आपके दोस्तों के सामने गाती रहूं तो लोग मुझे जानेंगी कैसे? क्यों ही बुड़ी हो जाओंगी? जाने मन, गाना ही तो तुमारी जिंदगी है दस के सामने गाओ या दस हजार के सामने? बात तो एक ही है आप नहीं चाहते कि लोग मुझे जाने और दुनिया में मेरा नाम हो अरे इसमें रखा ही क्या है? ठुमरी और दादरा उन चंद रसिकों के बीच में बैठके सुनने वाली चीज है जो इसका असली मजा ले सके पुरानी नायाब शराब की तरह अच्छा यह देखो यह देखो तो सही तुमारे लिए नजराना लेकर आया हूँ देखाओ यह देखो यह पुंदे यह कडे अब तो खुशोदर तुम तो मेरा छूता ही रहो सरदारी हर कोई तुम्हे उठा के परखने लगे तो तुमारी चमक तमक कमने हो जाएगी क्या यह क्या कर रहे हैं देखते नहीं सामने बैठे हैं तो क्या हुआ सरदारी खोदा उन्हें जन्नत नसीब करें मैंनी होता तो आप इस तरह मेरे सामने बैठी नहीं होती उनके बारे में इंटर्व्यू लेते हुए चाहे मारे दालो राजा चाहे काट दालो राजा हम तो यारी करेंगे बालों में गजरा बांधेंगे और पैरों में पायल हुटों पर लाले दमके की और आखों में काज़ चमकेंगे कालों में जुमके और बाते पर जुमर सारे जल्बे सारे नक्रे सारी अदाएं देकर तुम्हे दे जाने की पूरे तैयारे करेंगे चाहे मार डालो राजा बोलो सादिक मियां कैसी लगी? नमकीन है के नहीं? नमकीन क्या है? यह तो बेमिसाल अदाकारा है तुम आए तभी हमारी गली तो हम छत पर आजाएंगे इशारे करेंगे हम तुम को तुम्हे हम घर में बुलाएंगे पान कभी हम पेश करेंगे तुम को राजा जानी और कभी मांगेंगे तुम से हम रूमाल निशानी प्यार में चोख होती है पाते जारी करेंगे क्या दाएं? क्या आवाज? क्या निखार है? कहते हैं गुदरी में लाल नहीं चुकता क्यारी करेंगे, दिल दारी करेंगे वाँ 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 क्या वाँ क्यों साजिक मियां कैसी रही अरे कहा जल दिये ओ इस हखेर से गुलाम के हाथों का दिया ये गुलाब तो कुबूलिये बेगम साहबा सादिक कहते हैं मुझे इजाज़ते तो आपको सरदारी कहकर मुखातिक करूं तेरा तबस्स्म हो गया मेरे दिल के पार ये जखमी दिल लेकर कहां जाऊं मैं मैं चाहूंगा के तुम मेरी रफीकाए खयात बनो जब तक इस दुनिया में खायद मुकरर है तुम मेरे साथ रहो मुझे से शादी करोगी शादी अभी इसी वक्त अगले गाने से पहले या उसके बाद क्यों सादीक मिया हमारी बेगम से क्या बाचित हो रही है राजा साब एक मौल भी बुला लीजिए यह हजरत मुझे शादी करना चाहते हैं हम् हाहाहा सादेक मिया की बातों पर मत जाना यह तो हर असीन लड़की को देखकर मोहित हो जाता है इस बार मैं सीरियस हो अच्छा आपको बुरा नहीं लगा बुरा क्यों लगेगा सादेक जैसे मसकरे से मुझे कोई डर रही है हाहाहा चलो भई मैं फिल शुरू करें आप और उसके बाव शहर छोड़कर आपके साथ चली आई मैंने तो यह सुना है अच्छा किसे सुना मैं भी तो सुनू हाह यह बात सही है के सर्दारी मुझ पर मरती जरूर थी लेकिन एक प्रॉब्लम था कैसा प्रॉब्लम अभी इन बातों का जिक्र न करें तो बहतर है पर तुम जब बार की बेची हो इसलिए तुमसे क्या छुपाना लेकिन तैजीब इस बात को आम नहीं करना पेकार में किसी का दिल क्यों दुखा है और यह क्या तुम अवक तक त्रियार नहीं हुई मेरा सर भटा जा रहा है टैक्सी नीचे इंतिजार करिये चलो चलो डिल दिखरो सद्द्द के लिए कुछ लाओं तुम्हे कुछ नहीं हुआ बस आगला छोड़कर दिली जाने के खायल से नर्वस हो गई हो खबराओ मत अरी यकीन मानो पूरे दिली शहर को लूट लोगी मैं तो खहता हूँ कि तुम उन बुलंदियों पर पहुच जाओगी जहां वेगा मक्तर और इकबाल बानू का मुकाम है मैं आगर छोड़कर नहीं जा सकती क्यों नहीं जा सकती यहां कौनसा घजाना गड़ा है इस सलील शहर में तुम्हें गुम्नामी के सिवा और कुछ नहीं मिलने वाला क्या समझती हो तुम्हें सबस बाग दिखा कर भगा ले जा रहा हूँ तुमसे निकाह करना चाहता हूँ कल रात तक तो तुम्हें इतनी उताबली हो रही थी यह आद चनक तुम्हें क्या होगा मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती क्यों मैं माँ बनने वाली हूँ या खुदा हेमराज को इसका इल्म है नहीं मैंने उन्हें नहीं बताया उसे पता भी चल गया तो क्या करेगा वो इस बच्चे को हर्गिस नहीं अपनाएगा जानता हूं मैं उसे मैंने तुमसे कहा धन जिंदगी भर तुम्हारी देखपाल करूंगा तुम्हारे बच्चे को कुबूलने में मुझे कोई दुश्वारी नहीं वो हमारा बच्चा होगा आचा चलो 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 जल्दी चलार हो जाओ चलो रास्ते में राजासाब की कोठी से होते हो जा सकते हैं नहीं वो किस्सा आप खत्म हो गया मैं उनकी देवर लोटाना चाहती हूँ लाव मुझे दे दो मैं संभाल लूँगा अल्लाहुम्मा सुल्याम मुहम्मद अल्लाहुम्मद अल्लाहुम्मद बहुत बहुत मुबारक वापको मुबारक को साधित मिया खुश रहो बेटी, अल्ला मुबारक करे फर्माइए मौलवी साभ, कितनी रकम पेश करो 75 रुपे साधिर कर दीजिए आप 100 रुपे लीजिए, अब शादी रोज रोज तो नहीं होती बहुत बहुत शुक्रिया खुदा इस जोड़े को अपने करम से नवाज़े आच्छा, खुदा आखुदा अरे, खड़की तो बन कर लीजिए अरे, ढेखना हो तो ढेखने, मिया वी भी है आखर गारवालों से मिलने कब चलेंगे पोटे कवी नहीं अपनाने वाले बहुत ही पार्षा नवाजी किस्म के लोग है ये नाचना, गाना बजाना, सब मकरूर समझते है लेकिन मैं तुमारी खातिर अपने खांदान से भी नाता तोड़ने के लिए तयार हूं और मैं आपके खातिर काना जोड़ने के लिए तयार हूं पागल तो नहीं हो गई उस दल्दल से भ्या कर क्या तुम्हे खाई में धगेलने के लिए लाया हूं जो कुछ भी हो आज से हम और तुम एक हो गए है और फिर फिर क्या कुछ दिन बाद हमारी सकीना पैदा हूई और मैं सर्दारी के कैरियर को बढ़ाने में जुटक्या उसके आवास की तयारी में मुझे बेहत मैनद करने पड़ी अच्छ तुम कुछ कहना मत बात मैं करूंगा बस उसकरादी रहना यह बिजनस मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुम सिर्व गाना बाखे सब मेरी जमिदारी जी मेरे आका अच्छ यह क्या करी हो बहात तो चुड़ो अरे लूग दिख रही अरे यह चुप चुप जो Mr. Sen Mr. Sen, Sir, मुझे सादिक मुझे कहते है, Sir सादिक, आपसे कुछ तिन पहले बात हुई थी, Sir सादारी बेकम के बारे में, Sir आप इनने सुनी, Sir, यह यह लाइक क्लासिकल गाती है, Sir Mr. Sen, मुझे सादिक माफ करें, आज तो मैं इनने नहीं सुन सकता आप फोन करके ऑडिशन का अपांटमेंट कर लें, यकिन दिलाता हूँ, पूरे ढंग से सुनूगा Sir, Sir, two minutes, Sir, आपको डिसपॉन नहीं करेंगी, Sir अनमोल ही रहा है, Sir, आपने टूजँगे, खजाना है, खजाना, प्लिस, Sir तुस सादिक माफ कह चुका हूँ, इनका ओडिशन माइ बाद में करूँगा प्लिस, excuse me Sir, कुछ गाओ, गाओ, लिसन, प्लिस मुरे कानहा, कानहा है मुरे कानहा जो आए पलत के अपके होली मैं खेलूंगी डत के मुरे कानहा जो आए पलत के अपके होली मैं खेलूंगी डत के उनके पीछे में चुप केसे जाके उनके पीछे में चुप केसे जाके ये गुलाल अपने तन पे लगाके रंग दूंगी उन्हे में लिपट के अपके होली मैं खेलूंगी डत के मुरे कानहा मुरे कानहा मुरे कानहा जो आए पलत के अपके होली मैं खेलूंगी डत के कियो नोने अगर जोरा जोरी कियो नोने अगर जोरा जोरी कियो नोने अगर जोरा जोरी छीनी पिचकारी बया मडोडी है छीनी पिचकारी बया मडोडी आप दौसार के लुए जोरी कोल जोरा जोरी और इस तरह हिंदुस्तानी मॉसिति के उपकते एक नया सितारा उबर कर नुमाया ओए आद्द साल तक यही सिलसिला चलता रहा सर्दारी की महफिले, रेकॉर्डिन, टूर, हिंदुस्तान के हर छोटे बड़े शहर में संगीत समेलन है सर्दारी बड़ी खुश थी, माशालला उसकी सहथ भी अच्छी हो गई तो फिर उसके बाद आपके तालुकात बिगडने लगे हाँ, पता नहीं सर्दारी को यह एहसास होने लगा कि मैं जो भी उसके लिए कर रहा था वो काफी नहीं था क्यों, क्या क्या हो नहीं बात बात पर नुक्ता चीनी, हर चीज में मीन मेख निकालना पता नहीं कहां और कैसे, वो बदल गई, बहुत बदल गई सर्दारी, पच्चिस तारी का प्रोग्रम तै हो चुका है यह देखो, जबार भहिया का तार आया है पादर सीरियस ऑपरेशन इमीजटी नेसेसरी तुम्हारा वाजाना क्या मुनासिव है? दिल तो बहुत करता है जाने को, मगर अबबा बुरा मानेंगे सुचती हूँ कुछ पैसे भीज़ देते, कितने ठीक रहेंगे? पांच हजार का मनी ओडर करवा देता हूँ क्या? पांच हजार? उससे क्या होगा? पंदरा बीस हजार तो भीजने ही चाहिए पंदरा बीस हजार? इतने पैसे हमारे पास का है? क्यों? अभी अभी लकनव, बनारस और काणपूर वाली टूर के 50,000 मिले हैं? फिर मेरी राइल्टी और उन बेहुदा शादियों के नजरालने जहां तुमारी वज़ा से मुझे अपना गला पालना पड़ता है यह तो क्या, घर का खर्चा नहीं है? तुमारी यह खिम्ति-खिम्ति साडियां, यह सेवर, सखेन की आया? यह समुझे ताम जहमें कितना घब जाता है? और जो कुछ बचा है वह मैंने इंवेस्ट करवा दिया है इंवेस्ट? हाँ काहे में इंवेस्ट किया है? भई, मकान, जमीन, जैदाद, शहर वगएर में मगर मैंने तो कोई लिखात पड़त नहीं की अरे तो इन सब दीटों से तुम ही क्यों परिशान करता? है? वेकार का टेंशन? तो सब कुछ क्या तुम्हारे नाम है? तुम्ही समझते हो कि यह सब मैं अपने लिए कर रहा हूँ इतने साल होगे सर्दारी तुम्हें कभी यह नहीं का कि भैसा कहा जा रहा है? और अब हुकम देती हो कि गड़ी के एक चुथाई में बीस हजार ला कर दूँ नहीं देता तो इल्जाम लगाती हो मैं कोई ल्जाम नहीं लगा रही हूँ तो क्या कर रही हो? जिस तरह तुम सोची ना उसका यह मतलब है कि तुम्हें मुझे पर अद्बार नहीं रुपया मेरा है और अगर उसमें से मैं कुछ खरचना चाहूँ तो मुझे मिलना चाहिए तो यह ले फिर तो क्या वो अपना मेंटल बैलन्स ही खो बैठी यूनो बात सिर्फ रुपय तक ही नहीं महदूद रही जब भी मैं कोई कॉंसार्ट या महफिल पिक्स करता वो बस बहाने बनाती या फिर देर से आती या पिर मुझे नहीं दिखाती वही तो इसी देर और उचाहे सर आप कब तक और इंतजार कराएंगे हम बार बार आपकी बीवी की नखरों की वज़े से रेकॉर्डिंग कैंसल नहीं कर सकते नहीं लेकिन सबेरे ही उनसे बात ही सर उन्होंने कहा की आ रही है फिर नहीं आने की कोई वज़ा है हो सकता है सर मुझे लगता है उन्हें घजल के लिरिक्स कुछ बेहुदा से लगे हो सर बेहुदा से लिरिक्स तो आप ने पसंद किये थे सरदारी बेगम से अप्रू नहीं कराए थे कराए थे सर लेकिन उनके मिज़ार का क्या किया जाए घड़ी में माशा घड़ी में तोला आप तो जानते हैं सर मिस्सादिख मैं आपकी बीवी की उनकी आवाज की उनके टैलंट की बहुत इज़त करता हूं रेली लेकिन टैलंट ही काफी नहीं डिस्प्लिन भी है यह आप बिलकुल ठीक कह रहे हैं सर लेकिन उन्हें यह बात कौन समझाए वो तो कहते हैं मैं फंकार हूं तुम लोग सिर्फ पैसों के बारे में सोचते हो आप प्लीज उन्हें समझाए सर प्लीज ठीक है आज शाम मैं आपके हाँ आथा हूं विल वाकर सुनी टोगेदर आप मिसर बलसावर, I am very sorry, the recording is cancelled for today माफ करना आप सब लोग, sorry मैं बहुत शर्मिंदा हूं, सर कहां चली गई थी तुम तुम्हें अच्छी तरह मालू मैं कि आज सेन साब क्या recording है क्या आपने मुझसे पूछ कर तारीख मुकरर की थी मैं सकीना से पहले से वादा कर चुकी थी कि आजमीद की खरीदारी के लिए जाएंगे तुम्हारा क्या आज ही जाना जरूरी था? इसकी बाकी सहलियों की माएं भी साथ गई थी जिंदगी का ये पहलू भी बहुत एहमियत रखता है हां, तुम्हारे केरियर से ज्यादा केरियर खोटे पर बैठी बाई जी की तरह थुंकेदार गीत और बेहुद आकजले गाना ये मेरी रिवायत नहीं है मैं रागदारी सिंगर हूँ, मिर आसन नहीं बात को मत पढ़ाओ सरदारी क्लासिकल हो ये नॉन क्लासिकल, जो पबले को पसंदो वही गाना चाहिए और मैं तो अडवांस भी ले चुका हूँ क्या कहूँ, कुछ कहा नहीं जाता चुप रहूं, चुप रहा नहीं जाता तु, इस किसम के शेर गाने का अडवांस लिया है लोटा दीजे एडवांस, मैं नहीं गाऊंगी कैसे लोटा दू वो तो खर्श भी हो गए वो सब मैं नहीं जानती आप जाने, आपका काम जाने मैं आयंदा से ऐसे बखवास से गाने नहीं गाऊंगी मैं कोई नोट छापने की मशीन नहीं हूँ तुम गाऊगी नहीं तो हम खाएंगे क्या आप भी कुछ कर सकते हैं जरा हाथ पैर चलाइए घर बैठे बैठे आखिर बीवी की कमाई कब तक खाएंगे आद हो गई तुमारी वज़े से मेरा केरियर तबाह हो गया, बिजनस बरबाद हो गया कहती हो कुछ नहीं करता अगर आज लोग तुम्हें जानते हैं तो मेरी वज़े से अच्छा अगर मैं तुम्हें आज घर से निकाल दूँ तो एक मिनिट के लिए भी अपने भूते नहीं जी पाएंगे तुम क्या समझती हो, तुम्हारी टुकड़ा का मुटाज हो नहीं है क्या अच्छा, चैलेंज कर रही हो, चला जाओंगो यहां से बहुत से हली तुम्हें नकरे बस इस गर का मुझे कुछ नहीं चाहिए अच्छे, कपड़े और सकीना को साथ ले जा रहा हूं, चल सकीना को नहीं ले जा सकते वो मेरी बेटी है, तुम्हारी कुछ भी नहीं पता नहीं, सर्दारी ने ऐसा क्यों कहा उसके बाद मैं वहाँ एक पल नहीं रुकना चाहता था आखिर मेरी भी हज़त है फूपी ने कैसे मैनेज किया होगा आपके जाने के बाद? ऐसी बेसहारा भी नहीं थी वो उसके मददगार बनने के लिए बहुत से लोग तयार थे मानिक संज जैसे तो फिर आपका तलाक हो गया? नहीं, मैंने उसे तलाक में दया मुझे हमेशा यही लगा के उसे मेरी जरूवत पड़ी और पर सकीना भी थी खाक सुक मिला उस बचारी को उस घर में रहकर यूजी, यूजी मिसर साधिप, यूजी यूजी नहीं तो पर था थाए थाए अगर सकीना ना होती, तुनका सेपरेशन बहुत पहले हो गया होता आखिर सरदारी को उने निकालना ही पड़ा लेकिन साधित मिया का तो दावा है के वो फूपी को छोड़ कर गये थे यह सपोस्थ तो यूजी तो यही कहेंगे चीर्स जा रहा हूं मैं हाँ, जाहिए, जाहिए, इस घर में आपका एक तिन कभी मुझसे बर्दाश नहीं होगा यह मेरा भी घर है, सिर्फ तुमारा नहीं मगर इसे बनाने में मैंने अपना खुनपसीना एक किया है आपने क्या किया आज तुम जो कुछ भी हो, मेरी बज़ेश हो यह मत भूला कि मैंने तो सब कुछ तुमारी खादर किया है अच्छा, इसलिए एक पाई अपने नाम कराई गोल्चा सेनवा के पास जो जमीर है, किसकी है बोलिये ना और पहाडगर्ज में दुकाने और वो ठाटा के शेयर हे मराज साब ने जो मुझे जेवर दिये थे, वह भी बेच खाए होंगे सरदारी तो गूंगी गुडिया थी ना, उसे तो कुछ पता ही नहीं चलता आ तो पाई-पाई का हिसाब ले लो, मैं समझाने को तयार हूँ लेकिन तुमको बोलने का मौका का देती हो मैं कुछ सुनना नहीं चाहती, आपकी तो मुझे सूरत से नफरत इतने बरसों तक मैं तो अंधी थी, अंधी या खुदा यह में लेते जाए यह क्या कर दियो, मेरी कात तो सुनो, लिमाकत मत करो सरदारी सब के समय तभशा करने की क्या जरूरत है जफा हो जाएए यहांसे, जफा हो जाएए कम सिगम एगब का तो खायल रखो आप सादिक साब पिता देशा क्यूं कर रही है आप इच दीज की तरफदारी मत करिए इन्हें भी अपने साथ ले जाएए मुझे अकेला जोड़ दो सादिक बेगम, जल्दबादी में फैसला मत कीजिए जो भी कर रहा है, सोच समझ कर कीजिए बेगर, सैन साब कवा है, मैंने तुम्हें सच्चे दिल से चाहा है तुम्हारे और सकीना के बिना मेरी जिंदगी किस काम की जूट, सब जूट, तुम्हें सिर्व अपने आप से मतलब मैं क्या चाहती हूँ, इसका कभी खयाल भी नहीं आया और मेरी मौसीगी, वो तुम्हारे लिए रुपया मटरने का जरिया अच्छा, ठीक है, जैसा तुम्हारी मर्ची के मिला कुछ नहीं करूँगा लेकिन इसदर हो, तुम्हों मुझे मंटुकडा हूँ, क्या कर रहा है अच्छा, जाहिए यहां से, बहुत हो चुकडा हो गया है तुम्हें अपनी बेटी के बारे में सोचा है, उसे एक बाप की जरूए अच्छा, बेटी का बाप बने के लाइक नहीं अच्छा, जाहिए यह देखा है जाहिए तुम्हें अच्छा, जाहिए अच्छा, साजिख फिर वापस लोटा है और सरदाई ने भी उने आने से नहीं रोका लेकिन साजिख मियां कहां बदलने वाले थे एक दिन उनने जाना ही पुरा और जो भी हाथ में आया वो साथ लेकर कुछ भी नहीं छोड़ा सरदारी का जेवर, खीमती कपड़े वो भी बेच डाले सरदारी बहुत परेशान थी और गाने में भी जीनी लगता था फिर उसने अपने निजी मामलों में मुझ से राई लेनी चुरू की माफ कीजी एक बात पोचू वर यू लापता? यस इस दिफिकल नो तो बेच्टर तो सम्मोन लग सरदारी नीबू लगा दू? अदब अदब अरे, सेन सहाब, आईये आईये भुट्टा खाईये, गरम-गरम शुक्रिया अदब सकीना ये तुमने मंगवाय थे शुक्रिया और मेरे लिए कुछ नहीं आपके लिए क्या है? चंद पुरानी बंदिशे हैं हर्मोनियम पर गाके नहीं सुनाएंगी चलिए कोशिश करते हैं आईये चचा हुजूर इतना अगर हम पर करम करते तो अच्छा था हुजूर इतना अगर हम पर करम करते तो अच्छा था हुजूर इतना अगर हम पर करम करते तो अच्छा था कहा किसने के ये जौरो जफा मत कीजिए हम पर कहा किसने के ये जौरो जफा मत कीजिए हम पर बस इतनी सी गुजारिश है कि कम करते तो अच्छा था हुजूर इतना गर हम पर करम करते तो अच्छा था बहुत खूब यह वन्डरफुल ऐसा क्यों न करें इन पुरानी बंदिशों का तुम्हारा एक रिकॉर्ड निकलते कौन खरीदेगा लिमिटेड एडिशन सिर्फ आपके लिए इससे अच्छा और क्या आ सकता है अरे अरे आप तो जहेब कै मुझे अपनी बात नहीं करनी आती सरदारी पर मतलब है तुमने कभी इस शादी के बारे में सोचा है किसकी शादी मैं जजबाती आदमी नहीं हूँ और नहीं इतना जवां कि मैं मजनु की तरह तुम्हारी इश्क में दीवान हो जाओं लेकिन मैं तुम्हें बहुत चाहता हूँ और तुम तो जानती हो कि मैं आप बहुत शरीफ आदमी हैं सैंसाहब लाखों में एक मगर मैं एक पती व्रता आधर्श पत्नी नहीं बन सकती मेरे लिए संगीत के आगे कोई चीज एहमियत नहीं रखती तब ही तो शादी करना चाहता हूँ ताकि तुमको अपनी संगीत के लिए पूरी आजादी मिले मगर हम दोनों बिलकुल अलग-अलग महौल से हैं क्या समाज आप पर उंगली नहीं उठाएगा मुझे इसकी कोई परवा नहीं तुम जैसी भी हो मैं स्विकर करूँगा और मेरी बेटी उसका तो बाप है उस शक्स की तो मैं परचाई भी इस पर नहीं पढ़ने दूगी कोई और अंदिजाम हो सकता है मेरा मतलब है मैं सकीना का सारा खर्चा उठाने को तयार हूँ उसे प्यार चाहिए खैरात नहीं तब तो ना हुआ ऐसा ही समझे मैं बेटी से अलग नहीं हो सकती खुद हाफिस खुद हाफिस खुद हाफिस तो यह रिग्रेट येस सकीना को अपनाने से मुझे मुझे कत्राना नहीं चाहिए था और उसी जमाने में उन्होंने गाना भी छोड़ दिया हाँ इसी के असपास छोड़ा नहीं कम कर दिया वो अपने आपने से मटने लगी और मैं भी उनकी मदद नहीं कर सका मगर आप तो एक बड़ी म्यूजिक कंपनी की डिरेक्टर थे हाँ लेकिन उसके बाद उन्होंने हमारे कंपनी के लिए कोई रिकॉर्डिंग नहीं की सरदारी बेगम एक तूटे हुए तारी की तरहा आसमान में बढ़कर बुछ गई इस बात का मुझे ब़ुछ दुख है मौलभी साब फूपी की मौत का तालोग उस पसाद से तो नहीं था पावा कीजिये मौत्रमा पॉलिटिक्स से वो मीलों दूर भागती थी उनका तो सिर्फ एक शगल था अपनी बेटी को फक्का गाना सिखाना वैसे आखरी दिनों में उन्होंने शादी के कुछ रिष्टे भी ते करना शुरू कर दिये थे ये एक वज़ा हो सकती है शायद अल्ला के घर आपको बहुत सवाब मिलेगा सारे महले की बेलोस खिद्मत करती रही है मगर सकीना के बारे में जरह सूचिए खली अश्वाक उल्ला जहाब एक रिष्टे के बारे में बात कर रहे थे सकीना को मौसी की से कहां फुर्सत वही उसका औरना बिचोना अब शादी करके क्या करेगी और रान शरीफ में हिदायत है कि शादी हर एक इनसान के लिए फर्ज है और एक जवान औरत के साथ इस तरह का बरताव के जाइस है एलो मैं भी कौन सी बूड़ी हो गई हूँ मेरे लिए भी कोई रिष्टा ले आते हैं तौपा तौपा कैसी भादे कर रही हैं आप दुल्हा दुल्हन आ गए ये मोहन है और ये कुल्सूम जीती रहो मौलवी साहब अब आप जटपट निकाह पड़ दें नजराना लाए हूँ जी ज्यादा नहीं है जितना भी हो बेगम साहवा ये निकाह कैसे हो सकता है लड़का हमारे मथभका नहीं है मैं कुल्सूम के लिए अपना धरम बदले को तयार हूँ दुल्हा दुल्यन राजी तो क्या करेगा काजी ये मुनासिब नहीं है बेगम साहवा बाद में तक्रीफ होगी अरे मेरे होते वे कोई ने छूबी नहीं सकता मैं एक फूक मारूंगी न तो सब भी घर जाएंगे रफीक मिया ज़र तश्रीफ लाएं ये लड़के की तरफ से गवाँ हैं और ये लड़की की तरफ से फते खान साहब आप बहें से ते वकील तश्रीफ ले आईए अरे क्या हो रहा यहाँ सर्दारी बेगम तुमको किसने कहा यह सब कराने के लिए अरे निकाह कराने की जुर्ट कैसे हुए तुमारी है ओट यहाँ से बढ़िया है निकाह कराने वाली तो क्वार करेगा तू चाहिए यहां से तेरी तेरी ताहूंगे तोड़के बाल देन को बच्चों पर अपना फैसला थोपने का कोई हद नहीं पहुंचता अरे हराफ हो कही की जबान लडाती है एक तो सारा फजीता ख़गा कर दिया उपर से लिट्टा पिला रही है अरे तुछ जा तेरी तो जा निकाल दोगे घर पे चाहँ दो सारी तो मेरे सब समभा हथ सहीं की फिर क्या था तनाव बढ़ता ही गया पॉलिटीशन ने भी इस बात को खूब उच्छा ला तो फसाद की जड़ वो शादी थी यह कहना तो मुश्किल है हाँ अगर चुनाओ की दिन नहोते तो बात खुद बखुद थंडी पड़ जाती है इस तरह की शादिया होती रही है माबाप राजी नहों तो जगड़े भी हुए है लेकिन ये बात इतनी आगे बढ़ी उसकी वजा एलेक्शन यह मानना पड़े बहुत बहुत शुक्रिया मौल्वी साथ खुदा हाफिज फिया मनुला सकीना बीबी है जी है आप उपर जाएए इधर जी आप सकीना बाजी आदाव मैं आपको कुछ नहीं बता पाऊंगे अपनी मा की बारे में आप कुछ तो कह सकती हैं जो हमारे वीश में था वो हमारे आपस की बात थी आपको इससे क्या लिना देना इस मामले को लेकर आप इतनी टची क्यों है, क्या आप दोनों के बीच बंदी नहीं थी? आजकल तो सभी के यह होता है, जैसे के मैं और मेरे अब्बा. इन दिनों तो हमारे बीच बात्चीत तक बंद है, पर जब बार मामों तो बहुत नर्मिसाज आदमी है, वो मेरे प्रॉब्लम नहीं समझना चाहते हैं, क्यों, ऐसा है, हमारे अख़बार के जो एडिटर है न, वो और मैं एक दूसरे को बहुत चाहते हैं, लेकिन अब्बा क को ये बात करता ही पसंद नहीं, अच्छा, वो शादी शुदा है, और अब्बा को ये यकीन हो गया है, कि वो अपने बीवी बच्चों को कभी नहीं छोड़ेंगे, और मैं यूही कुवारी बैठी रहूंगी, और उनका ख़च्छा सच्छा है, पता नहीं, मैं भी काफी एहमक हूँ, I'm such a fool अरे, ये क्या हो गया, अगर आप कहें, तो मैं चली जाती हूँ, कुछ नहीं, तुम रुको चानती हो, मेरी माने भी मुझे कभी समझने की कोशिश नहीं कि मैं क्या चाहती हूँ, ये तो कभी सोचा भी नहीं उनके पास, उनकी मासीखी किसे बाद था ही क्या? कुछ नहीं... कुछ नहीं.. चम-चम बाजे नहीं किस समा था है! चम-चम बाजे नहीं कि अथया कि ये बादी. पाखड़, चम-चम बाजेशे begins Right गिल गिल दिन रानिहारे गिल गिल कुपार, फिर आयी बडरिया पाणी पिल गिलकिन दिन धिल गिलकिन दिन रानिहार बिल गिलकिन खुपार है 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 सकीन प्लीज तुम मत रूँ देखो यह सब हमारी वेज़े से हुआ है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है आप लोग इसका भी कि हम आप लीज प्लीज प्लीज छोड़ दो इसे जाओ यहां से एक शाम के लिए काफी नुकसान कर चुके हो माफी चाहता हूँ हमने अपनी तरफ से पूरा इंतिजाम किया था मगर आपने वादा किया था कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला दर असल आपके चाहने वाले बहुत उतावले हो रहे थे बाती नहीं कि सकीना जी अच्छा नहीं गाती हैं यह वाकर यह बहुत अच्छा गाती हैं बस बस बहुत हो चुका हम आज की तौहीन आसानी से भूलने वाले नहीं इतनी अच्छी शुरुआत की फिर बीच में जाकर तुम बहग गई मैं नर्वस हो गई थी आप अभी मेरी आवाज मेह फिल में गाने लायक है ही नहीं मैं आप जैसी नहीं हूं आप से में गाना नहीं काऊंगी हर्गिस नहीं नहीं बेटा एक छोटे से हादसे की वज़ा से दिल छोटा नहीं करते है अलावर्ज है मुझे क्या अंदर आने की इजाज़त है तुम्हारी इस घर में आने की हिम्मत कैसे हुई इस विचारी को तुमने कितना जलील करवाया है सारा कैरियर तबाह कर डाला आप से जादा मुझे इस बात का दुख है मैं जानता आप सम सकीना को ना तो आप में और ना ही आपकी शारी में कोई दिल्चस्पी है मैं नहीं चाहती कि आप जैसे खाली दिमाग नौजवानों की वज़ा से सकीना की तवज्व मौसी की से हग जाए जाए सकीना तुम मुझसे खाफा हो गई है न बेटे तुम तो जानती हो मैं तुमारा भला चाहती हूं और मौसीकी की तासीर ऐसे दिल से निकलती है जो पाक साफ हो इसके लिए तुमारा जहन भी एक ही नुकते पर ठिका रहना बहुत जरूरी है आमोद को आइंदा मैं यहां नहीं आने दूंगी फिर क्या आमोद में भी तिमसे मिलने की कोशिश नहीं की वो तो मुझे यहां से ले जाना चाहता था मगर मैं कैसे जाती थी मजबूर थी मुझे हर रोज एक खत लिखा करता अम्मा को पता चला तो बिना देही खत भाड़ कर भैंक दिया कर दे उसकी बाद मेरी मर्दों की तरफ आँख उठाना ही बंद कर दिया जान गए कि शाद यह खुशी मेरी जिंदगी में नहीं मैं तुम्हें यह सब नहीं बताना चाहती थी क्यों नहीं तुम अब तक जिन जिन लोगों से मिली हो सबने सदारी बेगम की बहुत तारीफें की हो लेकिन जिस सदारी बेगम को मैं जानते थी वो अपनी शारत कप की खो चुकी थी अपने आखरी दिनों में शादी के रिष्टे पक्का करकर घर चलाया करती मगर उनका गुरूर बरकरार था बहुत इतरा कर कहती मुझ जैसी ठुमरी सिंगर तो अब कोई है ही नहीं और जाहर है मेरे जिने का भी एक ही मकसद था एक और सदारी बनना किसी ने पूछा भी नहीं सकीना तुमारी क्या खोईश है वो तुम्हारा भला चाहती थी सभी माबाप यही चाहते है तैसीब तुम बहुत ही खुशकिस्मत हो मामु जान ने तुम्हें बहुत लाड़ प्यार से पालाए वो जब भी यहां आते तुम्हारी ही बातें किया करते एक बार अमी ने तुम्हारी तालीम के लिए कुछ रुपए दिये थे मामु जान वो लोटाना चाहते थे इस बात को लेकर हो खुब जख्टा हुआ चपार वो तो मेरी तरफ से तौफ़ा था नहीं आपा कर्स था मुझे अच्छी तरह से आदक कर्स था यह क्या कर्स कर्स की रट लगाय हुए हो भाई नहीं कैसा लें दिन जो कुछ मेरा है वो Sorry मेरा नहीं है मैं मह्नत की कवाई खाता उपा तो क्या मैं हराम की खाती हूँ तुम्हारे लिए तो मैं गाना गा कर नहीं बदरद बेच कर कमाती हूँ रख लो अपने पैसे वापस, मुझे नहीं दर्कार आप खुदा के वास्ते मुझे इस तरह से ताने मत दीजिए, मुझसे बरदाश्ट नहीं होता है, आप लीजिए अपने पैसे रख लो इने, वरना चूले में जोग दूगी, और तुम भी दफा हो जाओ यहां से, ना तुम्हारी सूरत देखनी है, ना तुम्हारे पैसे ठीक है, जा रहा हूँ, यह रहे आपके पैसे, मुझे भी आपकी सूरत इतनी अच्छी नहीं लगती है कि बार-बार यहां कर आपके ओल-फॉल सुनता रहूँ हाँ, हाँ, जाओ, कौन परवा करता है तो, प्रेमाजी किच्छा आया क्यू बेकार अपना ब्लड प्रेशर बढ़ाती है भाड में जाए जब भाड सकीना, यहां आओ बेटा, मेरे पास आओ यहां आओ ना मेरी बच्ची, मेरा चांद वादा करो कि तुम हमेशा इसी तरह मेरे साथ रहोगी जब मैं बूड़ी, कुबड़ी हो जाओ तब भी और इसी तरह तूटेवे बरतन के टुकडे भी उठाओगी हाँ? हाँ, पबी मेरी बच्ची, मेरी प्यारी मुन्नी बिटिया, मेरे जीने का मकसद तुम हो तुम्हारे सिवा, मुझ पर कौन आसू बहाएगा? मेरा फन, मेरी मुसी की, तुम ही जिन्दा रखोगी हाँ, हाँ, खुछ कहती क्यों नहीं? इस तरह तो मत खूरो कुछ बोलो तो सही तुम्हे खुद घर्ज औरत हो पहले मुझे अपने बाप से महरूम कर दिया फिर धांकी पढ़ाय देने से इंकार कर दिया ताग मैं कई सोचने अलग जाऊं पुरी तरह से बेकार और लाचार करके रख दिया और मामु जान को यह भगा दिया क्यों? क्योंकि उनको मुझसे हंदर दे थी? तुम मुझे सहर लगती हो नहीं रहना मुझे तुमारे साथ बिटा क्यों मेरे दिल पर इस तरह वार करती? कौन है मेरा इस भरी दुनिया में तेरे सिवा? नहीं रहना मुझे इस घर में आप किस चीज की कमी है तुम्हे? सब कुछ तो दिया है मैंने कभी अम्मा कहने तो नहीं दिया आप अभी कहकर पुकारना पड़ता है आपको, आप अभी क्योंकि इससे आपकी उम्र छुपती है कितना जी चाहता था एक पर अम्मा कहकर पुकारो उसके बाद मेरे गाना छोड़ दिया और अम्मा से भी बात चीत करना बंद कर दी इसा बोले कि याद मुझे संदिगी भर सताएगी आठी बोड़ा पाल्की जैकरिया लाल्की आठी बोड़ा पाल्की जैकरिया लाल्की आठी बोड़ा पाल्की जैकरिया लाल्की आठी मेरे वोड़ा लाना alguna कर दी बोल्की भाल्की जोड़ा पाल्की छादमाे दीद जैकरिया व्ल्की जैकरिया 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 खजयीँ ज्यारी सकीदा क्या हुआ अपा भी? अपा भी? अपा? परीदा? अपा? पीबी को बुलाना? जी मैं भी बुलाती हूँ हेलो? अपा भी? अपा भी? हाथ शगान ने दे बेटा तेरे बाल तो छूलो आख आखिरी बाल अपा भी? अपा भी? मैं तुम्हारी माह हूँ बेटा किया मैं अच्छी माती अपा भी? अपा? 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 मार जी मा कुछ गाउ सकीना गाना नहीं चोड़ना यही तुम्हारी विरासत है मा इसके सिवा और क्या था मेरे पास फस्ति आमा आमान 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 करें आमान चली की के नगर चली की के नगर जब फूपी जान से हा कहा, तो क्या तुम जूट नहीं बोल रही थी? नहीं तो करूच जर्व के ना करें मिने सच कहा था अच्ण की का विंदक आढ़ मिय करें एद की नहीं आज रहीं अज़नी थे लेका पह रहीं आज चाहा होगी थे जिर आदू वह वह-व्रा, वह-व्रा, वह-व्रे रहत जानी आदू और खाना ज़रूर खा कर जाना बेटे हाँ पूरब हाँ तैजीब बेटा जी एक मनेटा मैं तो इस बनाता ही देखो तैजीब मुझे ताउमर इस बात का अफसूस रहेगा की मैंने अपनी बेहन को क्यों न का रहा अब कम से कम हम दोनों की बीच तो ऐसा नहीं होना चाहिए तुम जो भी फैसला करोगी मुझे मन्जूर है मैं शर्मिंदा नहीं होगा आपको शर्मिंदा होने का मौका ही नहीं दूंगी अबबा खाना ले लो पहजीद जी तुम यहां क्या कर रहे हो रहा नहीं गया सीरे एपोर्ट से आ रहा हूं सफर कैसा रहा बहुत बुरा तुम्हारे बेना क्या अच्छा लगता है वह स्टोरी कर ली पूरी हां कर ली इंडियन क्रानिकल में छप रही है उन्होंने मुझे बंबई में नौकरी का भी ओफर दिया है और मैंने हां कर दी है तुम मुझे मेरे मतलब है तुम दिली छोड़के जा रही हो यहां कुछ है जो ठहरू हमारा क्या होगा? यह तुम उचे तुमसे पुछा चाहिए माक तहजीब हम जैसे हैं वैसे नहीं दै सकते इसमें बुरही क्या है वाट स्वॉववफ इट एफरिटिंग स्रॉंग विट पतेव तो नहीं है मुझे रोपने कोशश मत सिनू, वहां से लिख प्लेटी हम वे लीकर उंको देतुं चल्दी से I've made up my mind Pleaseी, Tehzy, don't go Think about it I have thought about it Don't do such a जलबाशी बर्दी Ma, it's no use लुगाई दिए लुगाई लगाई चली एकेनाग आगई चली तिरी के नगर सज के दुना मैं के में जी घब रावत है मैं के में जी घब रावत है अब साचे नगर को जाना है अब साचे नगर को जाना है ये जूता नगर कहलावत है ये जूता नगर कहलावत है चली तिरी के नगर जूले पी पर अब वाचाँ पन घट मेरे गलियां का पन घट मेरे गलियां का बाबुल मैयां सखियां अगना बाबुल मैयां सखियां अगना सब छोड के गोरी जावत है चली तिरी के नगर चली तिरी के नगर दिल थां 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 ऐसे धड़कत है दिल थां थां ऐसे धड़कत है रहे रहे के दिया जू भड़कत है मन तड़पत भी है मिलने को और लाज भी मन को आबत है चली तिरी के नगर चली तिरी के नगर चली तिरी के नगर चली तिरी के नगर चली पिके नगार